Hello everyone, welcome back to my channel Jai Mahakal. शास्त्रों में जगत जननी माँ दुर्गा की महिमा का गुणगान किया गया है। माँ दुर्गा के शरणागत रहने वाले साधकों की सभी मनोकामनाएं जल्द पूर्ण होती हैं, साथ ही सुख और सौभाग्य में वृद्धि होती है। साधक मनचाहे वर की प्राप्ति के लिए व्रत भी रखते हैं। इस व्रत के पुण्य प्रताप से आरोग्य जीवन का वरदान प्राप्त होता है। हर माह शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि पर जगत जननी माँ दुर्गा की पूजा की जाती है। साथ ही उनके निमित्त मासिक दुर्गाष्टमी का व्रत और उपवास रखा जाता है। धार्मिक मत है कि मासिक दुर्गाष्टमी पर माँ दुर्गा की पूजा उपासना करने से साधक को सभी प्रकार के दुखों से मुक्ति मिलती है, साथ ही सकल मनोरथ सिद्ध होते हैं। इस व्रत की महिमा का गुणगान शास्त्रों में किया गया है। माँ दुर्गा अपने भक्तों पर कृपा दृष्टि बनाए रखती हैं। उनकी कृपा से साधक के सभी दुख और संताप दूर हो जाते हैं। अतः साधक मासिक दुर्गाष्टमी पर विधि विधान से माँ की उपासना करते हैं। दुर्गा अष्टमी शुभ मुहूर्त है। ज्येष्ठ माह की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि की शुरुआत 13 जून 2024 को रात आठ बजकर तीन मिनट पर होगी। साथ ही इसका समापन 14 जून को रात दस बजकर तैंतीस मिनट पर होगा। ऐसे में मासिक दुर्गाष्टमी का पर्व 14 जून को मनाया जाएगा। मासिक दुर्गाष्टमी सिद्धि योग का निर्माण हो रहा है। इस योग का समापन संध्या काल सात बजकर आठ मिनट पर होगा। इस योग में माँ दुर्गा की पूजा करने से साधक को सभी शुभ कार्यों में सिद्धि प्राप्त होगी, साथ ही घर में सुख, समृद्धि और खुशहाली आती है। दुर्गाष्टमी पूजा विधि। मासिक दुर्गा अष्टमी तिथि पर सुबह में उठें। इस समय माँ दुर्गा को प्रणाम कर दिन की शुरुआत करें। नित्य कर्मों से निवृत्त होने के बाद गंगा जल युक्त पानी से स्नान करें। अब सूर्यदेव का अभिषेक करें। इसके बाद पंचोपचार कर विधि विधान से माँ दुर्गा की पूजा करें। पूजा के समय दुर्गा चालीसा का पाठ और मंत्रों का जप करें। पूजा के अंत में आरती व सुख समृद्धि की कामना करें। माँ को लाल रंग अति प्रिय है, इसलिए लाल रंग का फूल अवश्य चढ़ाएं। इसके लिए माँ को लाल रंग का फूल, फल, मिठाई अवश्य अर्पित करें। साथ ही मासिक दुर्गाष्टमी के दिन काले वस्त्र नहीं पहनने चाहिए, इससे माँ दुर्गा नाराज हो सकती हैं। साथ ही माँ दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो लाल और गुलाबी रंग के वस्त्र धारण करें। इसके अलावा मासिक दुर्गाष्टमी के दिन मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। माना जाता है कि इन चीज़ों का सेवन करना पाप के समान माना जाता है। इससे जातक के जीवन में कई तरीके की परेशानियां आती हैं। दुर्गा अष्टमी पर करें इस मंत्र का जाप। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मीरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
दुर्गाष्टमी पर लगाएं इन चीज़ों का भोग। मासिक दुर्गाष्टमी के दिन माँ दुर्गा को खीर का भोग लगाएं, इससे माता रानी प्रसन्न होती हैं और उनकी कृपा प्राप्ति होती है। अष्टमी के दिन माँ दुर्गा को पंचामृत और शक्कर का भोग लगा सकते हैं। इन चीज़ों का भोग लगाने से व्यक्ति को दीर्घ आयु का वरदान प्राप्त होता है। करियर में सफलता पाने के लिए माँ दुर्गा को केले का भोग लगाएं। ऐसा करने से व्यक्ति को बुद्धि का विकास होता है और मनचाही सफलता मिलती है। अगर आप धन लाभ पाना चाहते हैं तो मासिक दुर्गाष्टमी के दिन माँ दुर्गा को दूध से बनी मिठाई का भोग लगाएं। इससे धन, वैभव और ऐश्वर्य प्राप्त होता है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट करें, सब्सक्राइब जरूर करें। जय Mahakal। Thank you for watching.